नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार ak navlakar classes पर। तो देखिए दोस्तों, आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके एग्जाम के लिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे थे कि सर इंग्लिश कंप्लीट करा दीजिए। तो चलिए आज जो है mahila paryavekshak का जो कोर्स है आपका इंग्लिश में जो है आपका स्पेलिंग, तो स्पेलिंग से संबंधित आज हम लोग जो है क्या करेंगे, अध्ययन करेंगे किस तरह से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो आपके पुराने एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है उसी पर्पज़ से ये क्वेश्चन मैं आपके अभ्यास के लिए बनाया हूँ। तो ये Mis spelt word देखेंगे आज हम लोग, क्या देखेंगे, Mis spelt words. तो चलिए देखते हैं, वीडियो शुरू करेंगे। शुरू करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल में रखिएगा। कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम जैसे जैसे आएगा सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम का तैयारी कराया जाएगा आपको। देखिए अभी रेलवे ग्रुप डी का भी तैयारी नहीं हो पा रहा है क्योंकि mahila paryavekshak वाले सबसे ज़्यादा कमेंट कर रहे हैं कि सर कंप्लीट करा दीजिए, तो कोशिश यही हो रही है कि कंप्लीट करा दिया जाएगा। तो चलिए देखते हैं फाइंड आउट किस तरह से क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा। Find out the word which is spelled correctly, मतलब शुद्ध वर्तनी लिखिए, मतलब शुद्ध छांटिए। देखिए करेक्ट मतलब करेक्ट स्पेलिंग, तो करेक्ट स्पेल्ट हमें छांटना है। ऑप्शन दिया हुआ है। यह जो क्वेश्चन आपके अभ्यास के लिए पहला दूसरा तीसरा बना दिया हमें, तो पहले देखते हैं। चलिए देखिए किस तरह से आप छाटेंगे इसे। बहुत ही ये थोड़ा सा टफ जाता है, समझ नहीं आता। तो सबसे पहले इस टाइप के जो क्वेश्चन होंगे इसे आप लिख लेंगे। जैसे देखिए कंट्रोवर्सी, क्या लिखा है पहले, कंट्रोवर्सी, सभी में कंट्रोवर्सी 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 लिखा है, लेकिन कैसा होगा, इसका सही आंसर क्या होगा, इसका स्पेलिंग देखेंगे आप लोग। तो देखिए CANCONTROFVRSY, तो ये तो होगा नहीं। पहला क्या है, CANTROFVRSY, ये नहीं होगा। दूसरा देखिए CONTROVERSY, तो ये आपका सही हो जाएगा। कंट्रोवर्सी, कंट्रोवर्सी मतलब होता है विवाद। क्या होता है कंट्रोवर्सी मतलब विवाद होता है। तो ये जो है बी आपका सही आंसर आ जाएगा। तो इसे आप कैसे करेंगे, सबसे पहले आप जो है इसे सही बनाना है तो सबसे पहले आप जो है आपके एग्जाम हॉल में नीचे लिख के देख लेंगे आप CON जो आपको याद है CONTROVERSY, ये ऐसे लिख के देख लेंगे। फिर इस ऑप्शन में देखेंगे, ये चार ऑप्शन में, तब आप इसके सही कर सकते हैं। ये आपका ट्रिक हो सकता है। तो चलिए देखिए दूसरा देखते हैं, दूसरे में क्या दिया है। दूसरा है एक ग्लोरियस, ये सारे के सारे ग्लोरियस लिखा हुआ है। तो देखते हैं GLORIEOUS, तो ये तो नहीं है। दूसरा देखते हैं GLORIOUS, तो ये भी आपका सही है। तो ग्लोरियस मतलब क्या होता है, शानदार। ग्लोरियस मतलब क्या होता है, शानदार। तो देखिए इस तरह से ग्लोरियस GLORIOUS यहाँ पकड़ में आ गया, तो बी आपका सही आंसर। तो लिख के एक बार आप देख लेंगे, मैं बता रहा हूँ आपको। चलिए नेक्स्ट देखते हैं तीसरा कैटेगरी।
कैटेगरी, सब में कैटेगरी कैटेगरी ऐसा लिखा हुआ है। तो सही आंसर देखते हैं क्या हो जाएगा इसका। तो कैटेगरी का क्या हो जाएगा, चलिए देखते हैं। कैटेगरी मतलब क्या होता है? वर्ग होता है। कैटेगरी मतलब वर्ग होता है। अब चलिए देखते हैं इसका सही स्पेलिंग CATAGORI, ये तो नहीं होगा। CETAGORY यह भी नहीं होगा। तो अगला देखते हैं CATE, ये C option आपका सही हो जाएगा, CATEGORY। तो देखिए चाहे तो आप ऐसे लिख के देख सकते हैं CATEGORY। देखिए इस तरह से आप लिखेंगे तो आपको याद रहेगा। फिर इसे जो है इस चारों ऑप्शन में मिला लीजिए, जो है वो सही आ जाएगा, जो ऑप्शन आपका सही है वो आंसर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ देखिए बेनिफिशियल लिखा हुआ है, क्या? बेनिफिशियल मतलब होता है लाभदायक। क्या होता है बेनिफिशियल मतलब? लाभदायक। तो बेनिफिशियल BENEFICIAL, ये तो BENEFICIAL ये वाला, तो ये ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, इधर आपको देखने की जरूरत नहीं है। तो बेनिफिशियल में शुरू जो ए है ये वाला सही होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अचीवमेंट क्या है? अचीवमेंट, तो अचीवमेंट में क्या होगा? अचीवमेंट मतलब होता है प्राप्ति। अचीवमेंट मतलब क्या होता है? प्राप्ति। तो चलिए देखते हैं ACHIEVEMENT, तो ये तो नहीं होगा पहला वाला। दूसरा ACHIE, हाँ अचीव, ACHIEVEMENT, ये वाला ऑप्शन आपका सही है। तो आपका बी आपका आंसर सही आ जाएगा अचीवमेंट का। चलिए नेक्स्ट देखते हैं 6 नंबर का गार्डियन। तो देखिए कुछ कुछ को एकदम ओरिजिनल मत पढ़िए आप, जैसे उच्चारण होता है, जैसे गार्जियन पढ़ते हैं तो गार्जियन मत पढ़िए, आपको बनाना है तो आप अपने हिसाब से पढ़िए ताकि आप वहाँ क्वेश्चन कर लें। यहाँ पे बेसिक आप कैसे पढ़ रहे हैं सर, या उच्चारण गलत कर दिए, ये बहुत सारा आप लोग कमेंट करते रहते हैं, तो इस तरह से ना करिए। आपको एग्जाम निकालना है, आपको एग्जाम में पोस्ट लेना है, आपको बहुत बड़ा चीज़ यहाँ पे नहीं करना है, आप जैसा भी करिए वहाँ सही करिए बस। तो चलिए देखते हैं गार्डियन, इसको क्या पढ़े हम लोग? गार्डियन पढ़े, GUARDIAN, तो गार्डियन हो गया। अब देखिए GAURDIN, तो सही सही शुरू में ही पकड़ में आ जा रहा है, GUARDIAN होता है। तो गार्डियन का सही आंसर क्या हो जाएगा? UARDIAN। Guardian मतलब होता है, गार्जियन मतलब होता है अभिभावक। तो आप क्या पढ़ेंगे? गार्डियन, ऐसे याद रखेंगे तो आपको याद रहेगा अभिभावक। तो ये हो गया आपका ए, 6 का ए आपका सही हो गया। नेक्स्ट देखते हैं हाइपोक्रीट, हाइपोक्रीट HY 7 का देखिए, HYPA हाइपेक्रीट, क्या लिखा है? हाइपे CRETE क्रीट, हाइपेक्रीट। तो ये तो आपके क्या है, ये आपका सही नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं HYPOCRIT, तो देखिए हाइपोक्रीट, ये सही आंसर है आपका। हाइपोक्रीट मतलब होता है पाखंडी। क्या होता है हाइपोक्रीट मतलब? पाखंडी होता है। तो देखिए HYPO hypo CRIT hypocrite, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है CALOUS, तो कैलोस, ये तो गलत है।
CALL रहता है, क्या रहता है? LLOUS, callous मतलब होता है कठोर, कैलोस मतलब क्या होता है? कठोर। तो ये आपका बी सही आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, ऐसे पकड़ सकते हैं आप। वहाँ यहाँ लिखा है कंटिन्यूस पहला, तो ये तो गलत हो गया। CONTINUOS, ये भी क्या है? गलत लिखा हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं CONTINUOUS, ये सही है। कंटिन्यूअस, क्या? कंटिन्यूअस, तो कंटिन्यूअस मतलब होता है लगातार, आप जान रहे हैं, लेकिन स्पेल्ट को आप देखते जाइए, ऐसा लिखा है कि कंफ्यूज क्रिएट कर रहा है, तो इसलिए अभ्यास जरूर करके जाइए, आप इसको एकदम हल्के में नहीं लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, बेने क्या लिखा है? बेनेवोलेंट, तो देखिए बेनेवोलेंट BENEVOLENT, तो देखिए ये तो सही नहीं है ये। और दूसरा देखते हैं बी में BENEFOLENT, ये सही आंसर है आपका, तो बी आपका 10वां का भी सही आ जाएगा। तो देखिए बेनेवोलेंट का मतलब होता है उदार या परोपकारी, क्या होता है इसका मतलब? उदार या परोपकारी, तो याद रखेंगे आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आपसे पूछा जा रहा है, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके देंगे। बार बार हम लोग यूज करते हैं एड्रेस, तो देखिए 4 एड्रेस लिखा हुआ है, ए बी सी और डी, तो इसमें सही आंसर क्या आएगा? आंसर में आप पूरा स्पेलिंग सहित लिखेंगे। अगर आंसर डी आता है तो कमेंट में डी और यहाँ एड्रेस का स्पेलिंग जरूर लिखेंगे, क्योंकि ये मिस स्पेल्ट वाला है। तो दोस्तों आप जो है वीडियो के प्लेलिस्ट में जा कर के और सब्जेक्ट का अध्ययन कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, अधिक से अधिक लोगों को शेयर कर दीजिए ताकि वहाँ तक भी यह वीडियो पहुँच जाए। इसके बाद जो है नंबर पर आपका वीडियो आने वाला है।